और ये सीधे तस्वीरे आप देख रहे हैं बुपाल से जहां मुख्यमंत्री मोहनी आदव करगिल युद्ध में शहीद हुए जवानों को श्रधांच्री देते हुए क्योंकि आज पूरा देश करगिल विजदिवस की 25 वी वर्ष गाठ मना रहा है और उन शहीदों को नबन कर रहा है जिनोंने अपनी जान की बाजी लगा दी कि मुख्यमंत्री मोहनी आदव की तस्वीरे आप देख रहे हैं प्ट्जिस साल पहले का आज का वो दिन कारगिल दिवस जब हमारी देश की सिमाओ के अंदर पगल का देश पाकिस्तान अपने सेनिकों को गुसाता है और पूरा देश एक तरह से आश्चर में जाता है पत्कालिन पदर्माद की स्रीमार भारत ना अटल भीहरी वाचपई जी ने सेना को निर्देश दिया और हमारी सेना पर हमको गर्व है जिनने इतने दुरुगम चड होतियों के बीच ना केवल हम अपनी वापस टाइगर हिल्स में जंडा फेराते हैं बलकि विजय की गाता लिखते हैं ऐसे अप्रितम बलिदान के योगदान के सेना के साहस के एक अद्विती युद्ध में जीत का भारत का नया इतियाज बना है मैं 25 साल होगा यह बहुत कारी जिनके परिवार से कोई गया उनकी आत्मा जानती है लेकिन भारत के इतिहास के लिए बहुत गौरानवित करने वाला भारती सेना के साथ हम सब के लिए गर्व का छण है जब हम ना केवल भारत दुनिया के सामने अपनी सीमाओं को पुनर स्थापित करने के लिए जीत उनके साथ खड़ा है जब भी चुनोती आएगी सेना हमारी सब से समर्थ साली है वो हर कठिन परिस्तदी में विजय का डंका बजाती है तो हमारी सेना हर जगर विजय का डंका बजाती है सेना को सराहा मुख्यमंत्री मोहन यादव ने तस्वीर है आप देखना है उपसे झाल